नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है योगेंदर पाल, अपने आज के इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आप किसी टेबल का caption कैसे दे सकते हैं तो हम इस टेबल की बात करते हैं इस table का हम एक caption देना चाहते हैं, तो caption देने के लिए आपको table के बाद एक tag इस्तिमाल करना पड़ेगा, जिसको हम caption tab बहुते हैं, caption tag, caption आप लिखिए, caption के अंदर आप जो भी देखना चाहते हैं, वो लिख सकते हैं, for example, हमें लिख देते हैं, teachers of learn by a watch, तो यह जो caption है, वो इस table का आगया है, similarly, आप जिस table में भी caption देना चाहते हैं, वो आप दे सकते हैं, इसके लिए आप यहाँ पर लिखिए, caption, this is another table, इतना याद रखिएगा कि, भले ही यह एक independent tag है, लेकिन उसके बावजूद भी यह table के just बाद आना चाहिए, अगर हम इस caption tag को, यह caption element को table के बीच में कहीं, या फिर table के end में कहीं रखते हैं, तो यह सही नहीं है, दिखाई जरूर दे जाएगा, लेकिन यह सही तरीका नहीं है, सही तरीका है, टेबल के just बाद ही इसको रखने का, तो जैसे ही आपका table tag start होता है, उसके तुरंद बाद आप caption tag का इस्तेमाल करिए, और अपने table का caption लिख दीजे, उसके बाद ही आप table का data fill करना start कीजे, तो मुझे उम्मीद है आप समझ गया हूँगे, किस तरह से आप table का caption दे सकते हैं, HTML में, अब मुलाकात करूँगा आप से अगले वीडियो में, जहां पर हम बात करेंगे, images के बारे में, कि अपने इन files में images को कैसे लाया जाए, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जाज़त दीजे, नमस्कार्ण